जी हाँ दोस्तों, टाइटल में आपने बिल्कुल भी सही पढ़ा है। अगर आपके सिर्फ जीरो Followers है सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन सोशल मीडिया का यूज करके और उसकी पावर को यूज करके आप लाखों रुपए कैसे कमा सकते हो, इसके बारे में ये वीडियो होने वाला है। दोस्तों देखो, इस कमिटमेंट को मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ जब मैं लाखों रुपए बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कमा रहे हैं, लेकिन इसकी जो वेज है या फिर इसकी जो स्ट्रैटेजी है, इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले vishal wable live यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे हम लोग साइड हसल्स के बारे में हमेशा बात कर रहे थे, तो मेक श्योर करना आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात की आप सोशल मीडिया का यूज करके कैसे पैसे कमा सकते हो, इसके लिए आपको एक चीज जाननी पड़ेगी। सोशल मीडिया के ऊपर सिर्फ Instagram की रील्स और यूट्यूब की शॉर्ट्स, ये सिर्फ स्क्रॉल करके आपका कुछ नहीं होने वाला। आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। हर एक के अंदर कुछ ना कुछ स्किल्स होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल, जब मैं फार्मेसी पास आउट हुआ तो मुझे पता था कि मैं सोशल मीडिया के ऊपर अच्छे तरीके से बात कर सकता हूँ, इसलिए मैंने यूट्यूब चैनल खोला। फिर उसके बाद यूट्यूब चैनल की ग्रोथ हुई। वैसे ही हर एक के अंदर कुछ ना कुछ अलग अलग स्किल्स होते हैं। कुछ के स्किल्स होते हैं कि वो ड्राइंग अच्छा कर लेते हैं, कुछ के स्किल्स होते हैं जो कि कुछ अच्छे टेम्पलेट्स बना सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, इनके ऊपर अच्छे तरीके से काम कर लेते हैं। वो कौन सा भी स्किल्स या फिर कौन सी भी सर्विस हो, हो सकती है जिसको आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो, लोगों को सर्व कर सकते हो। देखो, जब आप पैसे कमाने की बात कर रहे हो तो सोशल मीडिया के ऊपर या फिर ऑनलाइन बहुत सारे लोग ऐसे आपको मिलेंगे कि आपको बोलेंगे कि जीरो इन्वेस्टमेंट में आपको पैसे कमा सकते हो, ये कर सकते हो, वो कर सकते हो। लेकिन एक चीज ध्यान में रखो, आपको यहाँ पे सोशल मीडिया के ऊपर कुछ ना कुछ सर्विसेज या फिर प्रोडक्ट्स सेल करने पड़ेंगे। उसके अलावा आप यहाँ पे कुछ भी पैसे नहीं कमा सकते हो। चाहे आप यूट्यूब का चैनल ही ओपन क्यों ना करो, लेकिन इट इज अ सर्विस जो आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हो, कुछ ना कुछ वैल्यूज दे रहे हो जिसके बदले में यूट्यूब आपको पे कर रहा है। चाहे आप कोई फिजिकल प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो वो प्रोडक्ट के आपको कमीशन मिल रहा है, फिर उस प्रोडक्ट के पैसे मिल रहे हैं, ना कि आप फ्री में कोई कुछ भी चीज करके या फिर आपको लग रहा है कि कुछ फ्रॉड करके या फिर कुछ दगाबाजी करके या फिर कोई शॉर्टकट से पैसे आप कमा सकते हो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर आप सोशल मीडिया को एक बिजनेस की तरह देखते हो तो यहाँ पे बहुत सारा पोटेंशियल है जिससे आप पैसे कमा सकते हो। इसके लिए सबसे फर्स्ट नंबर वन स्टेप आपको ये जाननी पड़ेगी कि आपको सोशल मीडिया के ऊपर कुछ प्रोडक्ट्स या फिर सर्विसेज देनी पड़ेगी। वो कौन सा स्किल से आप, आपको खुद को एनालाइज करना पड़ेगा कि कौन से स्किल्स को मैं लोगों को प्रोवाइड कर, करा देना चाहती हूँ या फिर कौन से प्रोडक्ट को मैं लोगों को सेल करना चाहता हूँ। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। देखो, अगर आपको कोई अच्छी प्रोडक्ट आप बना सकते हो, चाहे आपको उसके लिए एक वीक लगे, एक महीना लगे या फिर दो महीने लगे, उस प्रोडक्ट को अगर बना के आप किसी वेबसाइट के ऊपर लिस्ट करते हो तो आप वहाँ उस प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो, या फिर आप कोई सर्विस है जो आपको दे सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कुछ लोग होते हैं जो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट अच्छा बना लेते हैं, प्रेजेंटेशन अच्छे बना लेते हैं, तो ऐसे सर्विसेज आप लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो जिसके बदले में आपको लोग पैसे करते हैं, पे करते हैं और आप लोगों को सर्विस और प्रोडक्ट्स देते हो। अगर आप उनमें से हो जिसमें स्टेप नंबर टू आती है कि जिनके पास, जिनको पता नहीं है, जैसे कि कुछ लोग होते हैं जिनको पता नहीं होता कि मेरे अंदर टैलेंट क्या है, I don't know the talent, मेरे अंदर क्या टैलेंट है मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मैं पैसे कमा कमाना चाहता हूँ। तो उसमें उस चीज में आप क्या कर सकते हो कि कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहाँ पे आप लोगों की सर्विसेज प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो और उसके बदले में आपको कमीशन मिलता है। जैसे सोशल मीडिया की दुनिया में अफिलिएट मार्केटिंग बोला जाता है, लोगों को ये बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन ये बहुत आसान चीज़ है। अगर आप इस चीज़ को सीख जाए तो कौन सी भी चीज़ आप दुनिया में कौन से भी कोने में पहुंचाकर कमीशन पा सकते हो। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। देखो फॉर एग्जांपल कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बुक्स लिखना अच्छा लगता है, जो बुक लिख सकते हैं, जिनको राइटिंग अच्छी लिखती है राइटिंग अच्छी लगती है, तो उसमें लोग क्या कर सकते हैं, अपना खुद का बुक अमेजॉन किंडल पब्लिशिंग जो होता है, केडीपी हम जिसे बोलते हैं, वहाँ पे पब्लिश कर सकते हैं। अमेजॉन किंडल क्या होता है, आप गूगल के ऊपर जान लो, अमेजॉन की एक सर्विस है जहाँ पे ऑनलाइन बुक्स, ई बुक्स बेचते हैं और उसके बदले में जब भी फॉर एग्जाम्पल सौ रुपए का कोई बुक है आपका ई बुक कोई आदमी परचेस कर लेता है तो उसके बदले में आपको पैसे मिलते हैं। एक बहुत ही आसान चीज़ होती है और इसके लिए आपको एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट करनी होती है, आपको राइटिंग के लिए आपका टाइम इन्वेस्ट करना होता है, लेकिन उसके बाद जब भी वो बुक बेचती जाएगी बेचती जाएगी, वो उसके कमीशन और उसके पैसे आपको हमेशा मिलते रहेंगे। दूसरी चीज़ लोग क्या करते हैं कि बहुत सारे ऐसी चीज़ें फिजिकल प्रोडक्ट्स हो जो लोग सेल करना चाहते हो, लोग फॉर एग्जांपल मेरा खुद का कोई फिजिकल प्रोडक्ट जिसको मैं सेल करना चाहता हूँ, तो उसके बदले में आप उस प्रोडक्ट को सेल करके अगर वो सौ रुपए का है तो उसके बदले में आपको मैं बीस रुपए दूंगा, आपका कमीशन कट हो जाएगा, उसके बदले में मेरा प्रोडक्ट कस्टमर तक पहुंच जाएगा, जिसे आप अफिलिएट मार्केटिंग बोलते हैं। ऐसे भी फिजिकल प्रोडक्ट्स को भी आप सेल कर सकते हो, जहाँ पे फिर से अगेन नाम आता है अमेजोन का। अमेजोन के ऊपर आप अपना खुद का एफिलिएट मार्केटिंग का साइन अप करके एफिलिएट मार्केटिंग का अकाउंट बना के वहां पे उनके प्रोडक्ट सेल करके पैसे कमा सकते हो। अब देखो नंबर वन स्टेप में जैसे मैंने आपको कहा था कि आपका खुद का टैलेंट आप शोकेस करना चाहते हो, तो वहां पे एफिलिएट मार्केटिंग और ये जो ई बुक्स का मैंने आप, आपको बताया वो सेम प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप खुद के टैलेंट्स और खुद की प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को सेल कर सकते हो। तीसरी चीज नंबर आती है ड्रॉप शिपिंग की, जैसे शॉपिफाई डॉट कॉम या फिर फिर से अमेजोन का नाम आता है, जहां पे आप ड्रॉप शिपिंग से भी कमीशन अच्छी तरीके से बना सकते हो और उसके बदले में आपको अच्छे खासे लाखों रुपए भी आप बना सकते हो। ये दो चीज, दो चीज, दो स्टेप है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको खुद का टैलेंट है, खुद की प्रोडक्ट सर्विसेज है, इनको सेल करना है, या फिर दूसरों की कोई किसी कोई चीज है प्रोडक्ट सर्विसेज इनको सेल करना है। अगर ये दोनों चीजों को आप जान लेते हो, फॉर एग्जांपल ये दो स्टेप में से आप किसी एक स्टेप को पहचान लेते हो, मेरे अंदर कुछ टैलेंट नहीं है लेकिन मैं दूसरी की दूसरों के प्रोडक्ट को सेल करके पैसे कमा लूंगा, तो ये एक अच्छी बात है। मेरा खुद के पास कोई प्रोडक्ट है जिसमें मैं टाइम इन्वेस्ट करके एक बार में अपना इन्वेस्ट कर दूंगा और उसके बदले में मुझे पैसे मिलते रहेंगे, चाहे मैं बुक लिखूं या फिर राइटिंग करूं या फिर कोई भी सर्विसेज दूं मैं लोगों को, उसके बदले में मुझे पैसे मिलते रहेंगे। ये दो चीजें आपको पहले तो आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी। उसके बाद स्टेप नंबर थ्री आती है जिसके ऊपर हम लोग जाने वाले हैं। स्टेप नंबर थ्री इसमें यह आती है कि अगर आपने जान लिया कि आपके कौन से प्रोडक्ट्स और सर्विसेज है जो आप लोगों को देना चाहते हो, सर्व करना चाहते हो, तो आप कौन से प्लेटफॉर्म के ऊपर जाओगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे मैंने आपको बुक का कहा, बुक का कहा, आप वहाँ पे अमेजॉन किंडल के ऊपर जा सकते हो, वहाँ पे बुक सेल कर सकते हो। जैसे मैंने आपको कहा कि ड्रॉप शिपिंग, ड्रॉप शिपिंग में आप शॉपिफाई के ऊपर जा, जा सकते हो, अमेजॉन के ऊपर जा सकते हो।
कोई प्रोडक्ट के लिए फिर से अमेज़न के ऊपर जा सकते हो, वहाँ से आपको कमीशन मिल सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप प्रेजेंटेशन अच्छे बना लेते हो, आप माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में अच्छा प्रेजेंटेशन बना लेते हो, तो आप उस सर्विस को लोगों को सर्व कर सकते हो, लोगों को बेच सकते हो, जिसमें आप कौन से वेबसाइट का फिर कौन से सर्च इंजन सर्च इंजन का यूज कर सकते हो, जहाँ पे आप अपवर्क या फिर फाइवर जैसे जो सर्च इंजन है बहुत बड़े बड़े, इनका यूज कर सकते हो। वहाँ पे अपनी खुद की सर्विस को लिस्ट कर सकते हो, उसके बदले में आपको क्लाइंट्स मिलेंगे उन सर्विसेज के लिए, आप उन सर्विसेज को लोगों को दोगे, उसके बदले में आपको पेमेंट किया जाएगा। बहुत ही आसान तरीका है, लेकिन लोग इसको बहुत कॉम्प्लिकेट करना चाहते हैं और बीइंग ए इंडियन बहुत से लोग इसमें भी कुछ गफला करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ you know shortcut ढूंढना चाहते हैं, जिसके बदले में लोगों को लीड्स नहीं मिलती। ये भी बहुत अच्छे वेज है जहाँ पे आप पैसे कमा सकते हो, अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो, लेकिन यहाँ पे भी कुछ चीजें आपको सीखनी पड़ेगी जो आपको मैं अगले स्टेप में बताऊंगा। देखो, आपको प्लेटफॉर्म चूज करना बहुत वाइजली you know important है। जैसे कि अगर अगर आप आ, कोई सेल करना चाहते हो प्रोडक्ट, तो आपको Instagram के ऊपर, फेसबुक के ऊपर उस प्रोडक्ट को सेल भी कर सकते हो और ये जो वेबसाइट है इनके ऊपर सर सेल कर सकते हो, और कोई सर्विस है उनको आप जो फ्रीलांस वेबसाइट है वहां पे सेल कर सकते हो। ये नंबर थ्री की स्टेप अगर आपने अच्छी तरीके से जान ली कि कौन सा प्लेटफॉर्म है अच्छे तरीके से मेरे टैलेंट के लिए, मेरे टैलेंट को शो करने के लिए, मेरे टैलेंट को you know बेचने के लिए, मेरे टैलेंट को वहां पे सर्व करने के लिए, मेरे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को, उसके बाद नंबर फोर स्टेप आती है जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर फोर स्टेप ये आती है दोस्तों कि कौन से भी प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो अमेज़न हो, चाहे वो फाइवर हो, अपवर्क हो या फिर कोई और प्लेटफॉर्म हो, ये सारे के सारे ना एक तरह से सर्च इंजन है। जैसे कि गूगल एक सर्च इंजन है, वैसे ही ये प्लेटफॉर्म है, ये भी एक सर्च इंजन है। और ये जो यहाँ पे सर्च इंजन है, इनको, इनके बारे में आपको जानना पड़ेगा, इनके एल्गोरिदम के बारे में आपको जानना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि लोग सेल करना तो बहुत सारी चीज़ें चाहते हैं, लोगों के पास पता होता है मुझे क्या सेल करना है, लेकिन ये नंबर फोर स्टेप लोगों को पता नहीं होती कि हमारी सर्विसेज लोगों तक कैसे जाएगी। जैसे जैसे कि मैंने टाइटल रखा है कि how to make money with zero followers, वैसी बात कर रहा हूँ कि मैं लोगों अगर, अगर आप जीरो Followers से स्टार्ट करना चाहते हो तो आपके पास ऑलरेडी ऑडियंस नहीं है, आपको ऑडियंस के सामने जाना पड़ेगा। और आप ऑडियंस के सामने कैसे जाओगे? आप जाओगे एल्गोरिदम का यूज करके। देखो, हर एक सर्च इंजन का अपना अपना एल्गोरिदम होता है, उसके बेस के ऊपर वो लोगों को सर्विसेज और प्रोडक्ट सेल करता है। चाहे आप अमेज़न के ऊपर जाते हो और वहां पे आप डालते हो अमेज़न आईफोन 13 का बैक कवर, वो आपको वही प्रोडक्ट सारे दिखाएगा जो लोगों ने पहले बाय किए हुए हैं, जो आप अमेज़न को लगता है कि वो अच्छे प्रोडक्ट्स है या फिर उनकी जो क्वालिटी है वो अच्छी है। इसलिए कई बार ऐसा होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स वो दो ही रेटिंग्स होते हैं, लेकिन वो आपको जल्दी दिख जाती है क्योंकि उनके रिव्यूज अच्छे होते हैं। अमेज़न का ऐसा लगता है कि इस प्रोडक्ट को हमें सेल करना चाहिए। वैसे ही वो जो सारी सर्च इंजन है वो एक you know algorithm के ऊपर चलते हैं, वो हमेशा आपको क्या करना है एज अ बिंग स्टार्टर, आपको उन एल्गोरिदम्स का यूज करके, उस एल्गोरिदम के सर्च रिजल्ट्स का यूज करके ऑडियंस के सामने, राइट ऑडियंस के सामने जाना है। जिसमें मैंने आपको स्टेप नंबर थ्री में कहा था कि आपको राइट ऑडियंस के सामने राइट प्लेटफॉर्म चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके बाद आपको राइट ऑडियंस के सामने जाना बहुत जरूरी है। बीइंग ए इंडियन आपके, आपकी अगर जीरो फॉलोअर्स है तो आपको ये चीज़ बहुत ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आपको राइट ऑडियंस के सामने जाने की जरूरत है, जिसके लिए आपको उस एल्गोरिदम का या फिर वो जो प्लेटफॉर्म है उसके एल्गोरिदम को जानना पड़ेगा। नंबर फाइव स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने प्लेटफॉर्म चूज कर लिया, राइट ऑडियंस के सामने जा गए, उसके बाद आपके जो बिजनेस या फिर आपकी जो सर्विस है प्रोडक्ट्स को, उसको वन एक्स से हंड्रेड, हंड्रेड एक्स आप कैसे ले जा सकते हो। ये आप स्टार्टिंग के लिए तो ये चीज़ बिल्कुल नहीं है, लेकिन जब आप एक इंटरमीडिएट लेवल के ऊपर जाओगे, आप दस चीज़ें बेचोगे, बीस चीज़ें बेचोगे, उसके बाद जब आपको एक स्केल अप करने की जरूरत पड़ेगी उस सारी चीज़ों को, तो आप स्केल अप कैसे करोगे, उसके लिए आप यूज कर सकते हो एडवर्टाइजिंग का। ये स्टार्टिंग के लिए, जैसे कि मैंने बिल्कुल कहा कि स्टार्टिंग में आपके पास पैसे नहीं तो आप एडवर्टाइज किस लिए, किस लिए करोगे। आप एडवर्टाइजिंग करने के आपके पास पैसे ही नहीं तो आप एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजिंग कर ही नहीं सकते। लेकिन उसके बाद जो है आपकी जो एक लेवल के ऊपर आप जब पहुंचते हो, उसके बाद आपको मल्टीपल में गेम खेलना होता है। उस मल्टीपल में गेम खेलने के टाइम पे आपको एडवर्टाइजिंग की हेल्प लेनी पड़ेगी। जैसे अमेज़न का अगर आप कोई प्रोडक्ट बाय करने के लिए जाते हो तो वो प्रोडक्ट दिखाता है, लेकिन उसके आगे एक छोटा सा स्पॉन्सर्ड वाला आपको रिजल्ट आ जाता है कि ये वाला प्रोडक्ट है, ये स्पॉन्सर्ड है। इसका मतलब ये है कि जो प्रोडक्ट बेच रहा है उसने अमेज़न को पैसे दिए उस प्रोडक्ट को आगे लेने के लिए या फिर सबसे ऊपर दिखाने के लिए। वैसे ही हर एक प्लेटफॉर्म का अपना अपना एक पेड वर्जन होता है, फिर एक पेड वर्जन होता है, जैसे Instagram का होता है, फेसबुक का होता है, अमेज़न का होता है, यूट्यूब का भी स्पेशली होता है। तो इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप एडवर्टाइजिंग लगा के अपने प्रोडक्ट्स को एक हाईलाइट कर सकते हो, जिसकी आपकी जो रिलीज है या फिर आपका जो बिजनेस है थोड़ा आगे मल्टीपल्स में जाने के लिए तैयार होता है। कुछ प्लेटफॉर्म्स ऐसे होते हैं जिनके पास एडवर्टाइजिंग का कोई ऑप्शन नहीं होता, जैसे सॉफ्टवेयर कोई, कोई भी हो सकता है, फाइवर हो या फिर कोई और हो, उसमें अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप एक्सटर्नल ट्रैफिक लगा के उस प्लेटफॉर्म के ऊपर, एक्सटर्नल एडवर्टाइजिंग लगा के उस प्लेटफॉर्म के ऊपर ट्रैफिक आप मल्टीपल में ला सकते हो, ट्रैफिक आप जनरेट कर सकते हो। जैसे कि for example X Y Z platform है जिसके ऊपर आप अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, दस प्रोडक्ट आपने बेच लिए, उसके बाद आपको उसको सौ तक पहुंचाना है, तो आप कैसे करोगे, आप गूगल के ऊपर एडवर्टाइजिंग डालोगे इस प्रोडक्ट के लिए और जो आपका यूआरएल होगा वो कोई भी कस्टमर जो इस यूआरएल को क्लिक करेगा तो वो जो यूआरएल है वो डायरेक्टली आ जाएगा उस वेबसाइट के ऊपर एक्स वाई जेड जहाँ पे आपका प्रोडक्ट है। तो ये एक तरह से आप रीडायरेक्ट कर सकते हो कस्टमर्स को आपकी प्रेफर्ड वेबसाइट के ऊपर, आपकी प्रेफर्ड साइट के ऊपर जहाँ पे आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज आप सेल करते हो। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखती है तो आप आने वाले दिनों में विद जीरो फॉलोअर्स जरूर पैसे कमा सकते हो, लेकिन आपको ये सारी स्ट्रैटेजी है वो जानने की बहुत ज़रूरत है। ये था आज का वीडियो। वीडियो को मैं एंड करूँ उससे पहले ये आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और वीडियो अगर पसंद आए तो मेक श्योर करना आप इस वीडियो को शेयर कर रहे हो, सब्सक्राइब करना इस चैनल को। यहाँ पे हम लोग ऐसी आने वाले दिनों में बात करेंगे बहुत सारी आइडियाज और थीम्स के बारे में जहाँ पे आप पैसे कमा सकते हो। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।